दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल ग्यान लोग में आज हम बात करेंगे additive inverse के बारे में यह हमें जो exercise 1.1 का second question है यह हमें दिया हुआ है तो यह जो है first, second, third, fourth, fifth हमें यह numbers दिये हैं और इनका हम निकालेंगे additive inverse additive inverse हम पहले बढ़ चुके हैं हम इसका एक overview ले लेते हैं additive inverse क्या है? कि जैसे माले जी 1 है इसके अंदर में ऐसा number add करें जिससे कि इनका addition जो है 0 आ जाए यानि कि इसका बिल्कुल उल्टा number जिसका sign बिल्कुल उल्टा हो तो यह जो होगा यह होगा 1 का additive inverse तो इस तरह से हमें यह number दिये है इनका हमें additive inverse निकालना है तो बहुत ही असान है जैसे कि हमने यहाँ पे देखा कि हमें number तो कोई रखना है लेकिन उसका sign change कर देना है ताकि वो add होने के बाद 0 दे तो वो होता है उसका additive inverse तो हमें दिया है 2 by 8 तो इसका additive inverse क्या होगा तो number तो वही रहेगा 2 by 8 ही रहेगा अब यह plus का था तो अगर हम इसमें minus का 2 by 8 को add कर दे तो यह होगा इसका additive inverse तो असानी से आप निकाल सकते हैं इसी तरह से आप दूसरा number ले लिजिए यह क्या है minus 5 by 9 तो number तो आपका वही रहेगा 5 by 9 यह minus था तो यहाँ पे plus का रह जाएगा यानि कि 5 by 9 जो होगा इसका additive inverse होगा तो एक plus का number था आपके पास rational तो उसका minus का यह number additive inverse होगा एक minus का rational number था तो plus का जो number होगा same वो इसका additive inverse होगा अब देखे कई बार आपको इस तरह की term भी दी आ सकती है अब minus 6 divided by minus 5 पहले तो आप इसको सही form में लिखिए कि आप इसको लिख कैसे सकते हैं तो आप इसको लिख सकते हैं 6 by 5 आप इसको लिख सकते हैं तो 6 by 5 आप इसको लिख सकते हैं पहले तो आपने इसकी सही form लिख ली, अब इसका additive inverse आपको लिखना है, अब ये plus का number है, जैसे पहला था 2 by 8, उसका क्या था 2 by 8 minus का, इसी तरह से 6 by 5 हमारा plus का है, तो इसका additive inverse बनेगा 6 by 5 minus का, तो ये होगा इसका additive inverse, तो इसी तरह से आपको दिया है 2 by minus 9, तो पहले तो आप इसको सही form में लिखिये, नीचे minus 9 लिखा हुआ है, तो आप इसको लिख सकते हैं, minus 2 by 9, अब minus 2 by 9 है, तो इसका जो additive inverse क्या होगा, 2 by 9 नमबर तो वही रहेगा, minus का plus हो जाएगा, जाने कि sign change, तो 2 by 9 जो होगा, वो होगा इसका additive inverse, इसी तरह से ये जो number है, ये शी की तरह सेम ह तो पहले तो आप इसको सही form में लिखिये, ये क्या लिखेंगे, minus 19 by 6, 19 by minus 6 था, तो हमने minus 19 by 6 इसको लिखा, और फिर आप जो ये number है, इसका जो additive inverse क्या होगा, 19 by 6 और sign change, यानि कि plus का 19 by 6, तो इस तरह से देखिए, आप हर एक का additive inverse निकाल सकते हैं, लेकिन आप उसको पहल सही form में जरूर लिख लिजिएगा, नहीं तो mistake होने के काफी ज़्यादा chances रहते हैं, तो ये था हमारा additive inverse exercise 1.1 का question second, तो thank you वीडियो देखने के लिए, और ज़्यादा updated वीडियो के लिए आप हमारे channel ग्यान लोपे हमें subscribe कर सकते हैं, thank you